हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू माँ चैनल देखे फ्रेंट्स आज हम ग्रीन और नवी ब्लू कलर से एक प्यारी सी टोपी बनाएंगे छोटे बक्चों के लिए एक से डेर साल की बेवी के लिए ठीक है तो चली स्टार्ट करते हैं वीडियो को पूरा दिखेगा अगर टोपी पसंद आया तो वीडियो को लाइक सरूर कीजिएगा तो हम यह नवी ब्लू कलर से स्टार्ट करेंगे सबसे पहले हम यहाँ पर चार चेन बनाएंगे देखे एक दो तीन चार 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 बनाएंगे और पहली वाली चैन में हम ऐसे इसलिप स्टिच बना लेंगे अभी सुनको आपको ऐसे बीच में रखना है इसके ठीक अभी आपर देखे एक दो और यह तीन तीन चंड बनाएंगे और इसमें हम डबल क्रोश्या बनाएंगे बार ग्यारा डबल क्रोश्या देखे एक तो चंड है ग्यारा एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस और यह 11 ठीक है तिया हमने 12 डबल क्रोश्या बना लिए इसको काउंट करें चेन को एक दो तीन तीन चेन काउंट करें तो 12 डबल क्रोश्या होगा अब इसमें हम इसे स्लिप स्टिच से थर्ड चेन में जोड़ देंगे ठीक है फिर इसका नेक्स्ट वाले में इसमें हम 2 डबल क्रोश्या बनाएंगे एक और यह दो तो हमारे पास टोटल 24 डबल क्रोश्या जाएंगे इस तरह से ठीक है फिर इसमें एक और फिर एक और ठीक है तो ऐसे हम पूरे राउंड में बना लेंगे देखे देखे तो बना लेते हैं यह देखे यह हमने बना लिया है देखे इस तरह से 24 डबल क्रोश्या होगे अब यहाँ पर हम 3 वाली चेन में इसलिप स्टिच से जोड देंगे और यह उन इस तरह से हम कट कर देंगे उनको कट करने के बाद इसको जो हम बेक साइड से इस तरह से लिए ऐसे करके से हाइट कर देंगे और जो एक्स्ट्रा हुन है उसे आपको कट कर देना है पर अभी हम छोड दे रहे हैं अब हम यहाँ पर ग्रीन कलर जोड़ेंगे अब देखिए green color count जोडने के लिए पहले हम इसमें एक loop बना लेंगे एप लूप बनाने वक्त कहीं भी जोड सकते हैं तो जह हमने चैन बनाए थी मैं उसे वही पर जोड़ूंगी चैन के बगल में, देखिए दोनों के बीच में, बीच में हमें जोड़ना है, इस तरह से हमने से लिया, अब देखिए यहाँ पर एक, दो, तीम, यह लिया, अब इसके बाद देखिए जो अगला वाले डबल क्रोशिया है, उसे हम ऐसे उठाएंगे, उठाके और फिर इसमें हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, ठीक है, अब फिर यह जो इसके बीच में स्पेस है, इसमें हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर इसके बाद यहाँ से इसको हम ऐसे उठाएंगे, अगले वाले को, ठीक है, यह देखिए, यहाँ पर हमने बीच में जोड़ा, इसक तरह से बना लेन तो ऐसे आपको लास तक बना लेना है तो बना लेते हैं और यह देखी मैंने रोगकंप्लीट कर दिये इसको उठाके बनाय इसके बीच की जो गैपिंग है यहां पर हम इसे दौबल्करोश्या बनाएंगे और यह वाला इसको हम हम उठाके बनाएंगे ठीक ह अब देखिए क्या करना है आपको अब यह जो है इसको फिर एक दो तीन तीन बनाना है और देखिए यह जो है देखिए इसको उठाके बनाए तो इसको फिर से हम उठाके बनाएंगे जो यह रो हमने फॉर्स्ट राली रो बनाई यह रो आपको रिपीट करनी है इस तरह से ब फिर से दिखें अभी जो दोबल करोश्या दिकें वीच में दोबल करोश्या इसके पर बनाएंगे और जो यह इसके पर बनाए यह तब अब यह से उफ़ागर बनाए इसके पर हम उफागर बनाएंगे सब थे Zak इस तरह से डबल क्रोशिय और यह उठाके बनाया था इसके हम तो मतलब जो पहली वाली रो है उसी को रिपीट करना लेते हैं यह देखिए हमने रो कम्प्लीट कर लिए अब हम इसे यहां पर जो तीन चैन बनाय थी तो थार्ड वाली चैन में हम इसे जोड़ देंगे अब आपको क्या करना है देखिए आप एक दो तीन चैन बनाएंगे और इसी में हम एक और डबल क्रोशिय बनाएंगे ठीक है अब देखिए जो हमने यह उठाया था इसके उपर हम एक डबल क्रोशिय उठाके बनाएंगे ठीक है फिर अगले वाले में देखिए इसमें हम दो बनाएंगे एक और फिर एक और ठीक है यह हमने दो बनाया फिर इसके बाद वाले को दिखे जो उठाया इसको हम उठाकर बनाएंगे ठीक है तो इसको हम अपको इसी तरह से बनाना है दिखे नेक्स्ट जो यह नीचे एक है इसके पर हम दो बनाएंगे एक और ये दो ठीक है यह हमने दो बनाए अब इसको आपको जो है उठाकर बनाना इस तरह से ठीक है तो ऐसे ही आपको बनाते जाना है लास्ट तक यह देखे यह रो हमने कम्प्लीट कर ली है ठीक है अब देखिए last में यहाँ पर देखिए 2 एक में बनाए अब ये वाला जो है इसको last वाला इसको उठाके हमें इस तरह से बनाना है और यहाँ पर जो तीन चैन बनाएती इस तीन चैन में एक, दो, तीन इस तीन वाली चैन में हम इसे sleep state से जोड़ देंगे ठीक है तो अब फिर से यही रो आपको बनाने है ठीक है कैसे बनाने देखे एक दो तीन तीन अब इसी में आपको एक डबल क्रोशिया बनाना है ठीक है और यहाँ पर देखे दो है तो इस वाले को छोड़ देंगे अब इसको उठाएंगे ठीक है इसको डबल क्रोशिया बना कर इसे बना लेंगे तो यही हमारी design रेक को आपको उठाके बनाना Hack उसके बहगलोल दो बनाना है फिर next row में हम इसमें 2 का यहाइगे तो देखिए एक माली दो लाइन बनाई हैदवानी दो बनाई है फिर तीन माली तीन पर 2 में बनाएं फिर इसमें हम एक डवल क्रोशय बना लें फिर इसमें नेक्से में हम 2 डवल क्रोशय बनाएंगे एक दू ठीक है फिर इसको untwo को उठा के ऐसे हम एक डवल क्रोशय बनाएं यह देहिए इस को पिर आपको-छोड़ना यह दिखे विब्यूंड dont आफ एक तो देखिए इसमें हमने बनाए इसको छोड़ेंगे इसको हम ऐसे उपर उठाके ऐसे फ्रंट पोस्ट डबल कुरूश्या बनाएंगे अब यहां पर आपको एक दो तीन थार्ड वाली चेन में हम इसलिप स्टिच बना लेंगे यह दिखिए तो यहां पर आप देख स्टिच एक दो तीन तीन चैन फिर इसे महम एक और दो यह दिखे यह दूल कुरूश्या बनाए तो यह तो तर्टल तीन ओगया देखिए 1-2-3 अब देखिए एक और दो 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 छोड़ देंगे स्टिच फिर इक छोड़ेंगे और फिर उसके बाद वाले में हम डावल कु फिर अगले वाले में हम तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे एक दो और ये तीन ठीक है फिर इसके बाद देखे ये जो फ्रंट पोस्ट है इसको उठाके फ्रंट पोस्ट बनाएंगे फिर नेक्स्ट में हम तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे देखे एक दो और ये तीन ठीक है और फिर तीन के बाद वापीस से देखिए जो फ्रंट पोस्ट है इसे उठाके हम फ्रंट पोस्ट बनाएंगे तो अब आपको यही यह तीन की तीन रो बनानी है तो इसको मैं बनाके फिर आपको दिखाती हूँ कि देखिए यह मैंने बनाए है मैंने टॉटल 11 लाइन बनाए है और जितनी मुझे छाहिए उतना ही कंप्लीट हो गई है आर दिखए आपको पताया था कि एक की दो लाइन बनाएंगे यहां पे हमने यह देखिए यहाँ पर हमने एक एक डबल क्रोशे की दो लाइन बनाई थी एक दो फिर इसका दो डबल क्रोशे की दो लाइन फिर तीन की देखिए यहाँ पर तीन है एक दो और यह तीन इसका मैंने कहता आप चार डबल क्रोशे की बनाएंगे मगर इसकी चड़ाई ज्याद डबल पूश्य वाली ही लाइन बनाई एक तो अब इसकी लैन कम्पिल्ट हो गई है अब हम इस में जो है बॉर्डर बनाएंगे नीचे का ठीक है तो जहां पर हम जहां पर हमने जोड़ा है इस में पहले एक दो तीन तीन चैन फिर next में देखी एकड़ करोशियां फिर उसकी बाद में एकड़ करोशियां ठीक है है फिर इसके बाद हम देखिए इसको नहीं बनाएंगे इसके बगल वाले में एक दो और यह ठीक है फिर वापीस से इसको छोड़ेंगे यहां से एक दो और ये 3 टीक तो ऐसे ही हम इसको लाज तक बना लेंगे यह देखें यह हमने रोग कंपलीट कर लिए कit इसे अभाम धड़ए स्थरड़ेंगे इसे इसकत सब होत कर देना है इस उन año desert कर देते हैं देखिए उन कट करनके बसका करेंगे ब्ली तो यहाँ पर आपको कहां से भी start करना है तो देखे पहले भार बनाएंगे इस तरह सेटल जएपสटिच बनाएंगे और दिक यहाँ पर लगाएंगे तो यह जहाँ पे तीन के बीच की gap नहीं चोड़ा नहीं यहाँ यहाँ पर यहाँ पर हम इस तरह यहाँ पर दो बना रहे हूं और अगर आपको क्लित करते तीन डवल क्रोशिया था था यह तु पर यहाँ पर तीन क्योंटा समौ ई तो इस इन अदिफे सब्सक्राइब अधिसाइब सेरो कशब ने पर इस तरह से बंद कर देंगे फिर वापिस से इसी के पीछे से आपको इस तरह से चैन बनाने है एक दो तीन के बाद फिर इसमें हम एक और डबल क्रोश्या बना लेंगे अब इसका फिर नेक्स्ट में हम दो डबल क्रोश्या बनाएंगे एक दो यही लाइन आपको तीन चार से पांच बार रिपीट करने जिसे हमारी बॉर्डर का काम करेगी ठीक है तो यही लाइन आपको चार पांच बना लें तो बना लेती में बॉर्डर फिर आपको दिखाती कि दिखिए यह मैंने रोग कंप्लीट कर लिया अब इसको यहां पर हम थर्ड वाली चेन में इस लिप स्टेट से जोड़ेंगे और यहां पर ही इस उनको थोड़ा सा बढ़ा के कट कर देंगे हम यहां पर इस उनको हाईड करना है तो ज्यादा बढ़ा नहीं कट करेंगे थोड़ा सा ही मैंने कट किया है अब इसको आपको हाइड कर देना है पीछे की साइड से इस तरह से कि इसको बाहर कर लोगे इस तरह से ठीक है यह हमारी कैप रेडी हो गई केप रेडी हो गई है अब देखिए यहां पर मैंने छोटा सा फूल बना रखा है इस फूल को मैं यहां पर लगाओ दूगी इस फूल की वीडियो मैंने अपलोड की हुई है आप इसे देख सकते हैं तो मैं यह फूल यहां पर टाग देती हूं यह देखिए यह हमारी बेबी का सेट बताया है मतलब अभी उसकी कुछ दिन पहले इसकी वीडियो अप्लोड की है यह उसपे की टोपी है और अगर आपको यह अच्छे लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा शैर कीजिएगा कमेंट करके जदाना बिलकुल नहीं भूलेगा आपको यह टोपी क